नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक्स वगत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाऊंगा। दोस्तों, यदि आप इस नुस्खे का सेवन हमारे द्वारा बताएगे वीदी से करेंगे और इस नुस्खे को हमारे द्वारा बताएगे वीदी से बना कर इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो दोस्तों, आपके स्रीर के नसों के रोग बिलकुल ठीक हो जाएगे। दोस्तों, चाहे आपको नसों में दर्द की समस्या है या कमजोर नस हो गई है या दबी हुई नस की समस्या है या आप नसों की ब्लोकेस को खोलना चाहते हैं वेरिकोस वेंस की समस्या है नरव पेन रहता है या आपके सरीर में कहीं भी आपको कमजोरी है और दोस्तों, आप अपने सरीरगी इस कमजोरी का इलाज करना चाहाते हैं दोस्तो तब भी ये नुस्खा आप के लिए बहुत आदेक चमतकारी है क्योंकि इस नुस्खे के अंदर हमने ऐसी ऐसी सामगरी का परयोग किया है जो एक-एक सामगरी हजारों बीमारियों पर भारी है और आपके सरीर को एडी से लेकर चोटी तक के पूरे सरीर को निरोगी बनाने की शमता रखती है और दोस्तो हमने तो इस नुस्खे में इन सभी सामगरी को एक साथ मिलाके एक ऐसा रामबा नुस्खा बनाया है जो आपके सरीर की हर मर्ज का इलाज करतेगा और दोस्तो इस नुस्खे की जो पहली मुखे समगरी हैं वह है दोस्तो दालचिनी और दोस्तो दालचिनी को मसालों की रानी कहा जाता है। दोस्तो दालचिनी का सेवन करके आप अपने पाचन समंदी विकारों को दूर कर सकती हैं, पेट के रोगों का इलाज कर सकती हैं, दोस्तो चाहे आपको सिर में दर्द रहता हो या फिर आपको चरम रोग की समस्या हो, दोस्तो इन सभी में दालचिनी एक चमतकारी रूप से का करती हैं आपके सरीर के खून को साफ करने का काम करती हैं खून की सुद्धी करती है और जब आपके खून की सुद्धी होती है तब आपके एक तो चहरे पर नया गलवाता है एजिंग की समस्या आपकी दोर हो जाती है दोसरा आप कोलोस्टोल और दिल की बिमारियों से बच र रखती हैं, आपके दिल को मजबूत करने का काम करती हैं, आपकी भूग को बढ़ाती हैं, सर्दी खांसी का इलाज करती हैं, दोस्तों आखों के रोगों के लिए भी दालचीनी का सेवन बहुत आदेक चमत कारी हैं, क्योंकि आप दालचीनी का सेवन करके आखों की समस्याओं से बचे रहते हैं जैसे कमजोर आँखे आदी यदि आप डाइबटीज को कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको दालचीनी का सेवन करना चाहिए और जो इसमें अगली समगरी हमने प्रयोग की हैं दोस्तो वह है काली मिर्च और दोस्तो अईरुवेद की अंसा काली मिर्च वात और कप का नासक की तरह काम करती हैं वात और कप को दूर करने वाली होती है काली मिर्च चाहे आपको गठिया के दर्द की या सरीर का कोई भी दर्द हो तब आपको काली मिर्च का सेवन करना चाहिए क्योंकि काली मिर्च आपकी इन समस्याओं का इलाज करत पाचन को मजबूत करती हैं और आप ये जो सरीर में कमजोरिर अलस्य के काण पूरा दिन ठका ठका सा फील करते हैं दोस्तो इसके लिए भी काली मिर्च और दालचिनी एक वरदान की त्रहे काम करती हैं दोस्तो काली मिर्च आपके वेट लोस में भी बहुत अधिक मददगार हैं आपके वजन को कम करने का काम करती हैं और दोस्तो अगली जो इसमें समगरी हमने परियोगी हैं दोस्तो वह है तेज पत्ता और दोस्तो तेज पत्ता अस्थमा जैसे बीमारी के लिए कारगर है सांस के रोगों के लिए बहुत कारगर दवा की तरहें काम करता हैं दातों की बीमारियों, हार्ट टेक और हार्ट ब्लोके जैसी बीमारियों का इलाज करने के लिए कारगर है, डायप्टीज को कंट्रोल करता है, डायप्टीज की जो कॉंपलिकेशन है, उन सब से भी आपको बचा कर रखता है, और दोस्तों, अगली जो इसमें समगरी हमने प्रयोकी है, वो है दोस्तों, अक्रोट, और दोस्तों, अक्रोट आपके पूरे सरीर की कमजूरी को दूर करते हैं, दोस्तों क्या आपको भी नसों में दर्द रहता है या आपके सरीर में नसों में प्रोपर रूप से खून का प्रवाहा नहीं होता है और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि यदि आपके पूरे सरीर में खून का प्रवाहा प्रोपर रूप से नहीं होगा तो जि के स्रीर की कमजोरी का इलाज करता है जो कैल्सियम की कमी होती है दोस्तों हमारे स्रीर में कैल्सियम बहुत अधिक ज्रूरी घटक है क्योंकि कैल्सियम की कमी से हमारे स्रीर को बहुत सारे रोग लग जाते हैं एक तो हमारे स्रीर की हाडियां और दात कमजोर पर जाते हैं जिस से कट-कट की आवाज आती है, उठने बैठने में हमें दिक्कत होती है, दोस्तो Ackroate इन समने बहुत अधिकार करा है, diabetes के मरीजों को Ackroate का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इससे वो diabetes को तो контроль करेंगे ही इस و diabetes की बेमारी के जो कुम्प्लिकेशन है उन सब से भी बचे रहेंगे और दोस्तों जो अगली इसमें समगरी हमने प्रयोगी है वह है तर्बूज के बीज दोस्तों तर्बूज के बीज भी आपके सरीर के लिए वरदान की इतरह काम करते हैं चाहे आपको अपनी सरीर की इम्नुटी को बढाना हो दिल को मजबूत करना हो दैपटी जैसी बीमारी को कंटोल करना हो दिमाग को तेज करना हो तंतरी का तंतर को प्रोपर रूप से वर्क कराना हो है या अपनी तवचा को साफ सुतरा एजिंग की समस्य से बचना हो आपके चहरे पर नया गलो लाना हो तो दोस्तों इन सम में तर्बूज के बीज बहुत अधिकार गरें तो चली दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है यह alpsi लेनी है और alpsi के बीजो को आपने सेख लेने हैं जैसे कि हमने सेख लिया और दोस्तो सेखने के बाद आपने इस अलसी के लेने है चार चमच जैसे कि यह हमने ले लिया अब आपने तेज पत्ता लेने है चार सिंपल आकार के यानि की नॉर्मल आकार के तेज पत्ते लेने है चार अब बात आती है काली मिर्च की दोस्तो इसके अंदर काली मिर्च आपने लेनी है 10 से 12 और मगज यानि तर्बूज की बीजों का मगज भी बोल देते हैं मगज आपने लेनी है दोस्तो 4 चमच अखरोट लेनी है दोस्तो आपने 4 से 5 पूरे अख्रोट की इनकी गिरी निकाल लेनी है अपने और दोस्तो दालचीनी लेनी है आपने अपने अपनी जरूरत के हमसार थोड़ी सी दालचीनी लेनी है जैसे कि हम ले रहे हैं दोस्तो अब आपने इन सब को मिला कर इनको पावडर बना लेना है जैसे कि दोस्तो हम इन इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो दोस्तो आपको इसके चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे और आपका दोस्तो पूरा सरीर निरोगी बनता हुआ आपको खुद महसूस होगा चार दिन के प्रयोग से ही इसका असर आपको दिख जाएगा और आपका सरीर चार दिन वहीं निरोगी बनना सुरू हो जाएगा तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुश्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुश्खे का प्रयोग दें और अपने सरीर को बिलकोल निरोगी बना दें तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और सेर जुरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों